हे हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope बहुत ही अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि रिसेंट में एक न्यूज़ है कि तेलंगाना के dgp anjani kumar जी को सस्पेंड कर दिया गया है। On the basis of the ethical ethical background, एक हिसाब से अगर आप देखेंगे तो model code violation in 2023 elections के बेसिस पे Election Commission of India की रिकमेंडेशन पे, क्योंकि हाल ही में कुछ ऐसा हुआ, ठीक है, और क्या हुआ इसके बारे में हम लोग अभी डिटेल में चर्चा करते हैं। उसके पहले मैं आपको थोड़ा सा आपको जानकारी बता दूं। सबसे पहले कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि Unacademy Civil Service Championship जो है वो यहाँ पे अवेलेबल है आपके लिए, जहाँ पे आप 40 करोड़ के वर्थ की अगर आप स्कॉलरशिप यहाँ पे जीत सकते हैं, ठीक है। इस स्कॉलरशिप में से आप अगर आपके रैंक के हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि किस प्रकार के बेनिफिट आपको मिलेंगे, ठीक है। एक लकी ड्रॉ होगा फॉर 500 टेस्ट टेकर्स का, और ये 17 दिसंबर को सुबह 11 बजे, तो पार्टिसिपेट करें, इनरोल कर सकते हैं फ्री में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। संघर्ष आपका साथ हमारा, जी हाँ, हम रफ्तार बैच इंग्लिश में लेकर आ रहे हैं आपके लिए, जो कि 6 दिसंबर से स्टार्ट होगा, मंडे टू सैटरडे होगा। अभी ये अवेलेबल है ओनली ऑन 21,000, जी हाँ, केवल इक्कीस हज़ार रुपये में ये अवेलेबल है। आप इस नंबर पे कॉल करके आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। साथ ही 6 मंथ का UPSC CSC 2024 यहाँ पे, जहाँ पे ज्वाइन और अपकमिंग बैचेस फॉर 2024, जिसमें आप रफ्तार और क्रैश कोर्स फॉर प्रीलिम्स अगर आप देखेंगे तो ये ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं बच्चों। तो what what's in news, actual में हुआ क्या कि Election Commission of India ने एक्शन लिया था तेलंगाना, तेलंगाना के dgp anjani kumar ने। हम सभी को मालूम है कि रिसेंटली अभी इलेक्शंस कैंडिडेट कहीं ना कहीं कंडक्ट हुए हैं 4 स्टेट में, जहां पे आप देखेंगे कि एक राजस्थान है, दूसरा एमपी है और तीसरा आपका छत्तीसगढ़ था और चौथा तेलंगाना था। तेलंगाना में कांग्रेस सरकार की जीत होती है और उसी बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे जो dgp हैं anjani kumar जी, वो वहाँ पर जाते हैं मिलने, साथ में एक फ्लावर का बुके अपने साथ ले जाते हैं उनको देना, उनको देने के लिए। इस बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो जो Election Commission of India है, ठीक है, उनका मानना ये है कि भाई ये मॉडल कोड वायलेशन है 2023 असेंबली इलेक्शन का एक हिसाब से, और इस आधार पर इनको सस्पेंड कर दिया जाता है। तो आइए देखते हैं, इसके ऊपर डिटेल में चर्चा करते हैं कि आखिर Election Commission का कहना क्या है इस मैटर पे। Election Commission कहता है कि भाई any misconduct on the part of DGP Telangana not only set a wrong precedent but send incorrect signals. मतलब कहने का मतलब कि एक, एक इनकरेक्ट सिग्नल, एक मैसेज देगा सिस्टम में, ताकि एक्चुअल में देखिए, समझिए इसको आसान शब्दों में समझिए, आप एक पुलिस ऑफिसर हैं और आपके जो सीनियर हैं वो किसी भी पार्टी के कैंडिडेट जो अभी इलेक्शन जीते हुए हैं, अभी सरकार ने शपथ नहीं ली है, वहां पे जाके बुके देना और एक हिसाब से जो जूनियर्स होंगे उनमें एक मैसेज किया जाएगा। मैसेज इस आधार पे जाएगा कि भाई ये जो पर्सन है, ये जो व्यक्ति हैं, ठीक है, इनका इस पार्टी के साथ में अच्छे संबंध हुए, इस प्रकार से एक मैसेज, रॉन्ग मैसेज सेट होगा, जिसके बेसिस पे जो जूनियर्स होंगे वो भी अपने सीनियर के राह पे चलने लगेंगे, वो भी अपने पास के एमएलए और बाकी जो, जो, जो लीडर जो जीत कराएंगे चुनाव, उनके साथ में उनका उठना बैठना हो जाएगा।
इस आधार पर अगर आप देखेंगे तो सभी लोग अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी के पास में जाकर, ठीक है, उनसे संबंध अच्छे बनाने की ही कोशिश करना शुरू करेंगे तो लॉ एंड ऑर्डर क्या होगा, देखभाल कौन करेगा। तो इस आधार पर अगर आप देखा जाए तो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना जिनका काम है, अगर वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के जीतने पर अगर वहां पे जाएंगे तो एक, एक रॉन्ग मैसेज एक हिसाब से सेट करता है। दूसरी बात आप यहाँ पे देखें, यहाँ पे लिखा हुआ है needles add to subordinate police officers, same बात लिखी हुई कि the field formation start following the footstep of of the seniors in meeting candidate, ठीक है, लाइक वो अपने लोकल एरियाज के एमएलए वगैरह से मिलना शुरू कर देंगे। तो इस बेसिस पे क्या होगा, होगा यही कि भाई अगले आगे से जो Election Commission इलेक्शंस कराएगा या दूसरी उसकी सीरियसनेस नहीं रह जाएगी। जो लॉ एंड ऑर्डर जो इलेक्शन कंडक्ट कराते हैं, जो हमारी पुलिस फोर्स है, उनका कहीं ना कहीं एक रिलेशन जो होगा, इस बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो एक अनबायस्ड जो है इलेक्शन कंडक्ट करा पाना एक प्रॉब्लम होगी। इस बेसिस पे स्टेप लिया गया। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो प्रेस रिलीज जो किया गया DGP ऑफिस के द्वारा, वो ये बोला गया कि भाई उस समय जो DGP जो अंजनी कुमार जी गए थे उनको बुलाया गया था और भी सीनियर ऑफिसर्स को बुलाया गया था यह डिस्कस करने के लिए कि कांग्रेस गवर्नमेंट की जो स्वेरिंग सेरेमनी होगी, जो शपथ समारोह होगा, वो लाल बहादुर स्टेडियम में होना है मंडे को, जो फोर्थ दिसंबर को। तो ये Congress leader wanted to elaborate arrangement, तो वो अरेंजमेंट करना चाहते थे और उस अरेंजमेंट के डिस्कशन के लिए वो लोग वहां पे गए थे, बाकी कोई पर्सनली और प्राइवेटली या पर्सनल लेवल पे मिलने नहीं गए थे। ये इनके कहने का मत है। अब आइए आगे देखते हैं कि क्या Election Commission किसी को हटा सकता है। देखो भाई, सिंपल सी बात है, Election Commission of India बिल्कुल नहीं किसी को हटा हटा सकता, इसके पास अथॉरिटी नहीं है सस्पेंड करने की, क्लियर है। और खासकर DGP जो कि स्टेट के Director General of Police हैं, उनको तो बिल्कुल नहीं। लेकिन साथ ही साथ अगर आप देखेंगे तो इसके पास एक अथॉरिटी है कि वो अपॉइंट कर सकता है, ट्रांसफर कर सकता है, सस्पेंड करता है पुलिस ऑफिसर्स को, ठीक है। अगर मतलब सॉरी पुलिस ऑफिसर को ये सस्पेंड करने का ये जो पूरा का पूरा पावर वो स्टेट गवर्नमेंट के पास होता है। किसके पास है? स्टेट गवर्नमेंट के पास है। लेकिन अगर इलेक्शन का समय है तो Election Commission रिकमेंड कर सकती है स्टेट गवर्नमेंट को कि भाई ये पर्सन जो है इसको अपॉइंट किया जाए, इसको ट्रांसफर या इसको सस्पेंड किया जाए, क्योंकि फेयर इलेक्शन कराने के लिए। तो वो स्टेट गवर्नमेंट को रिकमेंड कर सकती है Election Commission of India. अब आगे बात करते हैं the model code of conduct for DGP, जो एक model code of conduct या गाइडलाइन जो इशू किया गया था Election Commission of India के तहत, उसको देखते हैं एक बार। सबसे पहली बात, Election Commission of India कहती है इंपार्शियल होना बहुत जरूरी है। कहने का मतलब कि अगर आप अनबायस्ड लॉ इन्फोर्स करेंगे, फ्री फ्रॉम पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस, तो ही आपका एक फेयर इलेक्शन कंडक्ट हो पाएगा। तो सबसे पहली बात impartiality, free and fair elections, take measure for the intimidation of the free and fair election होना चाहिए। सिक्योरिटी अरेंजमेंट की बात की गई है। सिक्योरिटी अरेंजमेंट जो है इसमें बोला गया कि एक हिसाब से जो जो पुलिस फोर्स है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है to maintain the law and order and deploying personnel and polling booth and ensuring the voter safety. अगर इस बेसिस पे अगर किसी कैंडिडेट के पास मिलने जाएगी तो जो दूसरा कैंडिडेट होगा जो उसके विपक्ष में चुनाव लड़ रहा होगा, कहीं ना कहीं वो इनसिक्योर फील करेगा। Enforcement of the model code, और ये जो कोड ऑफ कंडक्ट है, जो आचार संहिता होती है, क्लियर है, इसे इसका सख्ती से पालन होना चाहिए, लेकिन इसका वायलेशन हुआ। Coordination with the Election Commission, collaborate with the Election Commission and other agencies for the smooth election. और एक हिसाब से देखा देखा जाए तो पुलिस प्रशासन का काम है कि भाई Election Commission of India के साथ कोलैबोरेट करके स्मूथ इलेक्शन कराने की, और इसलिए <clears throat> किसी पर्टिकुलर पार्टी विशेष से इनका संबंध होना, ठीक है, और उनके साथ में क्लोज होना कहीं ना कहीं एक अनबायस्ड एक फेयर इलेक्शन के खिलाफ होगा। प्रॉम्प्ट एक्शन ऑन कंप्लेंट्स, ठीक है, और अगर मान लीजिए इसी बीच में कोई कंप्लेन आती है तो उसके ऊपर सख्त कार्रवाई करना जरूरी है। तो ये एक मॉडल कोड था कि भाई इन चीजों का पालन जो है पुलिस प्रशासन इस इलेक्शन के टाइम में करेगी जिस जिस स्टेट में इलेक्शन हो रहा होगा। लेकिन इलेक्शंस अभी नतीजे आ ही रहे थे, मुलाकात जब सीट ज्यादा आ गई, मुलाकात होने मुलाकात के लिए गए, वहां पे बुके दिया, इस बेसिस पे अगर आप देखें तो Election Commission ने ये अपना स्टेप लिया। लेकिन साथ ही साथ dgp DGP जो ऑफिस है वहां से भी अपना एक लेटर आया है, ठीक है। तो ये दोनों चीजें जो होंगी आगे चल के क्या फैसला होता है उस पर देखेंगे। लेकिन हमारे जीएस पेपर फोर्थ में एथिकल कंसर्न क्या हो सकता है, सबसे पहली बात आती है इंपार्शियलिटी। पुलिस अधिकारियों को, सभी पार्टीज को इक्वल इक्वली ट्रीट करना चाहिए to preserve the democratic integrity. लेकिन अगर किसी एक को आप सपोर्ट करेंगे तो डेमोक्रेटिक इंटीग्रिटी के खिलाफ होगा। Second, integrity, uphold honesty and transparency, avoid action hinting at collusion, ठीक है। नेक्स्ट आपका पब्लिक ट्रस्ट। पब्लिक ट्रस्ट को मेंटेन करना बहुत जरूरी है क्योंकि ethical code for code for conduct for public confidence in fair election ये बहुत जरूरी है, लोगों का विश्वास। और पुलिस प्रशासन इसको इलेक्शन में लोगों के विश्वास को बनाए रखने के लिए भी उनका अनबायस्ड होना, फेयर होना बहुत जरूरी है। Rules adherence, strictly follow the Election Commission rules, ये भी एथिकल है, ठीक है, एक मतलब एथिकल कंसर्न है। अकाउंटेबिलिटी की अगर बात करें तो accept responsibility for ethical violation and face consequences, ठीक है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको एक्सेप्ट करना, एथिकल वायलेशंस को देखना और उनके कॉन्सिक्वेंसेस को, ये भी एक अकाउंटेबिलिटी। और अगली है पब्लिक सर्विस कमिटमेंट। जो पुलिस विभाग में ज्वाइन करने के समय जो पब्लिक सर्विस कमिटमेंट होता है, ठीक है, उसको निभाना बहुत जरूरी है। और ये मूल्य सबसे ऊपर होने चाहिए किसी पॉलिटिकल पार्टी के सपोर्ट करने से या इंडिविजुअली किसी से मिलने से। लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि जैसा कि DGP ऑफिस से दिया गया लेटर, तो अब देखेंगे आगे चल के इसके ऊपर क्या क्या फैसला आता है, इनके ऊपर क्या स्टेप होगा। लेकिन these are the ethical concern that you can mention. और इवन आप समझेंगे कि इससे एक फॉर्मेट करके क्वेश्चन आ सकता है कि भाई एक जो सिविल सर्विस होता है, ऑफिसर होता है, या जो ips होता है या पुलिस ऑफिसर होता है, उसके कौन कौन से ethical concern Election Commission of, अब 2024 में इलेक्शन भी आप सभी को मालूम है, तो कभी इलेक्शन होने के समय जब स्टेट में या नेशन में जब इलेक्शंस हो तो कौन कौन सी चीज़ें जो है एथिकल कंसर्न हैं जिनका ध्यान रखा जाना चाहिए, तो ये पॉइंट आप लिख सकते हैं, ये आपके वैल्यू एडिशन होंगे आपके पॉइंट में। ठीक है, तो अभी यहीं तक, चलिए थैंक यू सो मच, फिर अगली बार मिलेंगे कोई अच्छे से टॉपिक के साथ में। Thank you.